तो मैं एजाज brilliant Knowledge के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्या क्वेश्चन है, आइए इसको देख लेते हैं। तो चलिए प्रश्न को समझते हैं। देखिए प्रश्न है, समस्त भूमंडल में, समस्त मतलब पूरे, भूमंडल मतलब पूरे पृथ्वी, samasth bhumandal मतलब पूरे पृथ्वी में सर्वविध संपदा, सर्वविध का मत, संपदा का मतलब क्या होता है कि धन दौलत पूंजी वगैरह, रुपया पैसा, पैसा को हम लोग संसाधन को हम लोग क्या बोलेंगे, संपदा बोलेंगे। तो सर्वविध संपन्न मतलब संपदा मतलब सभी संपदा से, और प्राकृतिक सौंदर्य, प्राकृतिक सौंदर्य मतलब प्रकृति के सौंदर्य मतलब खूबसूरती से परिपूर्ण मतलब पूरा पूरा देश भारत है। लेखक ने ऐसा क्यों कहा है? देखिए लेखक ने कहा है कि पूरे पृथ्वी पर जो भारत जो है सब कुछ से एकदम संपन्न है, पूरा पूरा है। यहाँ प्राकृतिक सौंदर्य मतलब प्रकृति का खूबसूरती भी काफ़ी अच्छा है, सर्वविध संपदा है, यहाँ सभी प्रकार के दौलत हैं, सभी प्रकार के संसाधन पाए जाते हैं। ऐसा लेखक ने क्यों कहा, इसी बात को हमें उत्तर में बताना है। तो आइए देख लेते हैं। देखिए उत्तर में लेखक ने भारत को ऐसा इसलिए कहे हैं क्योंकि वे मानते हैं कि, वे मतलब लेखक मानते हैं कि यहाँ भूतल पर, यहाँ मतलब भारत में भूतल पर, यहाँ भू का मतलब जमीन, तल का मतलब ऊपरी वाला सतह जिसमें हम लोग चलते हैं, भूतल का मतलब पृथ्वी का सतह जिसमें हम लोग चलते हैं रहते हैं, उसी को भूतल बोलेंगे। भूतल पर ही स्वर्ग की छटा निखर रही है। स्वर्ग का मतलब क्या होता है, हेवन यानी जन्नत की छटा निखर रही है। छटा का मतलब होता है खूबसूरती, शोभा, सुंदरता, निखर रही मतलब दिखाई पड़ रही है। यानी इस कहानी के जो लेखक हैं मैक्स मुलर, उनका कहना है कि भारत के भूतल में ही आपको स्वर्ग का छटा, स्वर्ग का जो खूबसूरती है वो दिखाई पड़ेगा। आगे कह रहा है यहाँ जीवन की बड़ी से बड़ी समस्याओं, यानी जीवन के, जिंदगी के बड़ी से बड़ी समस्याओं, प्रॉब्लम्स के ऐसे समाधान ढूंढ निकाले गए हैं जो विश्व के दार्शनिक के लिए चिंतन का विषय है। यानी हमारे पुराने जमाने के वेदों में, धार्मिक किताबों में बड़े बड़े समस्याओं का ऐसा समाधान, ऐसा सॉल्यूशन ढूंढा गया है कि विश्व के जो अन्य देश के जो दार्शनिक हैं वो आज चिंतन में है, हैरानी में है कि भारत में ऐसे समाधान पहले ही कैसे ढूंढ के निकाले गए हैं। आगे कह रहा है लेखक, यहाँ मतलब भारत में जीवन को सुखद बनाने के लिए, यानी भारत में जीवन को, जिंदगी को सुखद मतलब खुशहाल बनाने के लिए उपयुक्त ज्ञान, यानी खुशहाल बनाने के लिए, सुखद बनाने के लिए जो जो ज्ञान चाहिए उसी को उपयुक्त ज्ञान बोलेंगे। ज्ञान का मतलब Knowledge. एवं वातावरण मिलता है जो भूमंडल में अन्यत्र नहीं है। बोलता है कि जो भूमंडल मतलब पृथ्वी के अन्यत्र मतलब किसी दूसरे जगह में नहीं है। तो यहां से यहां क्या कहा गया है कि जीवन को सुखद बनाने के लिए जो उपयुक्त ज्ञान चाहिए, वो वातावरण चाहिए, वो हमारे भारत में उपलब्ध है, जो कि अन्य किसी देश में भूमंडल के किसी अन्यत्र जगह में उपलब्ध नहीं है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद।